अस्सलाम वालेकुम जी। So in this lesson we are going to learn कि illustrator में clipping mask को कैसे यूज़ किया जा सकता है। Clipping mask क्या होता है ये तो हम देखेंगे, लेकिन हम करना क्या चाहते हैं वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। हम चाहते ये हैं कि जो इमेज इस आर्ट बोर्ड से बाहर है वो हमें नज़र ना आए और जो इस आर्ट बोर्ड के अंदर है सिर्फ वही विजिबल रहे। सो इसके लिए हम clipping mask की हेल्प लेंगे। तो how this is going to be done, इसके लिए हम एक शेप ड्रॉ करते हैं। सो मैं दोबारा शेप टूल के ऊपर आ रहा हूँ, इस पर क्लिक कर रहा हूँ और इसको मैं यहाँ से ड्रॉ कर लेता हूँ। ठीक है जी। सो इस शेप का साइज़ इस वक्त है 1000 points by 1000 points, that is equal to the size of art board. इसको मैं रिलीज़ कर रहा हूँ और मैं दोबारा से अपने सिलेक्शन टूल को ले लेता हूँ। इसके बाद क्लिपिंग के लिए एक छोटा सा रूल है, वो ये है कि आप जिस ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट में प्लेस करना चाहते हैं, जैसा कि हम चाहते हैं कि इस इमेज को इस शेप के अंदर क्लिप कर दें, तो जिस ऑब्जेक्ट के अंदर आपने क्लिप करना है उस ऑब्जेक्ट को ऊपर होना चाहिए। मतलब लेयर्स वाले सेक्शन में अगर हम जाके देखें, सो यहाँ पे इमेज हमारी नीचे है, हम इसको रेक्टेंगल को नीचे मूव कर लेते हैं। सो यहाँ पे अगर आप देखें, सो इमेज की लेयर नीचे है और ये जो रेक्टेंगल अभी हमने ड्रॉ किया इसको हमने टॉप से थोड़ा सा नीचे मूव कर लिया। सो यहाँ पे लेकिन फिर भी ये इस इमेज से ऊपर है। सो हम यहाँ पे दोनों की सिलेक्शन करेंगे। आप दोनों की सिलेक्शन अपने artwork से भी कर सकते हैं। शिफ्ट को प्रेस करें और अपनी दूसरी लेयर की सिलेक्शन कर लें, या आप अपने लेयर्स पैनल के अंदर से भी सिलेक्शन कर सकते हैं। सो मैं इस रेक्टेंगल की सिलेक्शन करता हूँ, कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करता हूँ और इस इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो दोनों सेलेक्ट हो गए। इसके बाद it's going to be very simple, अपने artwork के ऊपर आके राइट क्लिक करें और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आएगी मेक clipping mask. सो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसने उस इमेज को इस शेप के अंदर क्लिप कर दिया। सो ये रेक्टेंगल है, आ, इसको हम हाइड कर लेते हैं। सो ये जो आपको यहाँ पे लेफ़्ट साइड पे आई बनी हुई नज़र आ रही है, इसका मतलब है कि ये वाली सारी लेयर्स विजिबल हैं। सो हम इस रेक्टेंगल को फिल वक्त के लिए हाइड कर लेते हैं। सो ये हमने क्लिप किया इमेज को एक शेप के अंदर। So this is how you can clip different images inside different objects. So open your laptop, इसको एक्सपेरिमेंट करें, डिफरेंट शेप्स को आपस में क्लिप करके देखें कि आपके पास क्या रिजल्ट्स आते हैं, इमेजेस को शेप्स के साथ क्लिप करके देखें। मिलते हैं जी नेक्स्ट लेसन में। Thank you so much.